स्वामी रामकृष्णानंद। पूर्वाश्रम का नाम शशि भूषण चक्रवर्ती, पिता ईश्वर चंद्र चक्रवर्ती। जन्मतिथि 13 जुलाई अठारह महासमाधि 21 अगस्त 1911। जन्मस्थान मवाल इच्छापुर, जिला हुगली, पश्चिम बंगाल। शशि भूषण का जन्म 13 जुलाई अठारह आषाढ़ कृष्ण त्रयोदशी को हुगली जिले के मयाल इच्छापुर गांव में हुआ था। उनके पिता ईश्वर चंद्र चक्रवर्ती उच्च कोटि के तंत्र साधक थे और इस तंत्र विद्या के कारण कौल समाज में उनकी विशेष ख्याति थी। शशि की माता का हृदय अत्यंत उदार तथा सरल था। वे बहुत ही लज्जाशील थी। धर्मभावपूर्ण वातावरण के बीच बचपन बिताने के फलस्वरूप शशि अत्यंत भगवत परायण हो गए थे। बचपन से ही पूजा आदि का अभ्यास होने के कारण आगे चलकर एक ही आसन पर आठों पहर बिता देने भी, देना भी उनके लिए आसान सी बात थी। गांव के विद्यालय में पढ़ाई समाप्त हो जाने पर वे अंग्रेजी शिक्षा के लिए कलकत्ते में अपने चचेरे भाई शरद चंद्र स्वामी शारदानंद के घर पर रहे। ठाकुर कहा करते थे कि शशि और शरत पिछले जन्म में ईसा मसीह के शिष्य थे। यथा समय प्रवेशिका परीक्षा में उच्च स्थान प्राप्त कर उन्होंने छात्रवृत्ति पाई। एक मेधावी छात्र होने के कारण उन्होंने बीए के लिए गणित विषय लिया, किंतु काशीपुर में श्री रामकृष्ण देव के आखिरी बार बीमारी के कारण वे अपनी पढ़ाई पूर्ण ना कर सके। कॉलेज में पढ़ाई करते वक्त शशि और शरत ब्राह्म समाज में शामिल हुए। तब उन्होंने ठाकुर के बारे में केशव चंद्र सेन से सुना। अक्टूबर अठारह में वे अपने मित्र के साथ दक्षिणेश्वर गए और ठाकुर की ओर आकर्षित हुए। फलस्वरूप वे कॉलेज के छुट्टी के दिन ठाकुर के पास जाने लगे और उनके वचनामृत का पाठ करने लगे। ठाकुर के अंतिम बीमारी में श्यामपुकुर और काशीपुर में उनकी सेवा कर अपने समर्पण भाव तथा भक्ति के कारण शशि ने अपने आप को प्रतिष्ठित किया। ठाकुर के महासमाधि के बाद उन्होंने ठाकुर की भस्मास्थि चुपचाप एक ताम्र कलश में रख ली और उसे सिर पर रखकर काशीपुर उद्याभवन में ठाकुर की शैया पर स्थापित किया। वे उनकी नियमित पूजा करने लगे। भस्मास्थि को लेकर विवाद होने पर शशि और निरंजन ने भस्मास्थि का बहुतांश हिस्सा एक अन्य पात्र में निकालकर उसे नित्य पूजा के लिए बलराम भवन भेज दिया। ठाकुर के महासमाधि के बाद वे बराहनगर मठ आए और संन्यास ग्रहण किया। उनका नाम हुआ स्वामी रामकृष्णानंद। उन्होंने मठ के मंदिर में ठाकुर की अस्थियों का कलश रख उसकी नित्य पूजा का दायित्व ग्रहण किया। वे ठाकुर का अस्तित्व वहां महसूस करते थे, इसलिए उनके द्वारा की गई पूजा केवल उपचार मात्र न था, परंतु जीवंत परमात्मा की प्रेम से की हुई सेवा थी।
रामकृष्ण भावधारा में प्रचलित ठाकुर की नित्य पूजा स्वामी रामकृष्णानंद की ही देन है। वे शायद ही कभी तीर्थ यात्रा गए और उन्होंने अपने आप को मठ के नित्य पूजा में व्यस्त रखा। लेकिन स्वामी विवेकानंद ने विदेश से लौटने के बाद जब उन्हें मद्रास जाकर वहां रामकृष्ण मठ की शाखा शुरू करने के लिए कहा, तब उन्होंने बेहिचक उनकी आज्ञा का पालन किया। मद्रास जाकर उन्होंने रामकृष्ण विवेकानंद वेदांत भावधारा का चौदह वर्षों तक अत्यंत प्रतिकूल परिस्थितियों में प्रचार तथा प्रसार किया। उनके द्वारा किए गए त्याग और कष्टों की कथा रामकृष्ण भावधारा के इतिहास में स्वर्णाक्षरों में लिखी गई है। उनके व्याख्यान मद्रास के बुद्धिजीवी लोगों में लोकप्रिय होने लगे। दक्षिण भारत में उन्होंने व्यापक दौरे किए। त्रिवेंद्रम, मैसूर, बेंगलोर एवं मुंबई में मठ की शाखाएं स्थापित करने में उनका बड़ा योगदान रहा। प्लेग के प्रकोप से अनाथ हुए बच्चों के लिए रामकृष्ण मिशन स्टूडेंट्स होम की स्थापना 17 फरवरी 1905 ईस्वी को मद्रास के मैलापुर प्रभाग में हुई। वह आज दक्षिण भारत के एक बृहद शिक्षा संस्थान में परिणत हो गया है। महाराज स्वयं वहां जाकर बच्चों को धार्मिक शिक्षा देते। शशि महाराज को श्री रामकृष्ण देव ने सपने में कहा था, रामस्वामी अयंगार उन्हें मदद करेंगे। 1906 ईस्वी में स्वामी अभेदानंद अमेरिका से लौटे, तब उनकी अभ्यर्थना करने वे स्वयं कोलंबो गए। तत्पश्चात दक्षिण भारत के कुछ प्रसिद्ध स्थानों का दर्शन करके वे उनके साथ पुरी गए, जहां उनकी भेंट स्वामी ब्रह्मानंद आदि गुरु भाइयों से हुई। एक अप्रैल 1905 को मुंबई में श्री रामकृष्ण का जन्मोत्सव मनाया गया। शशि महाराज के तीन व्याख्यान हुए। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक एक सभा के सभापति थे, जिन्होंने मुंबई में श्री रामकृष्ण संघ की शाखा खोलने के लिए शशि महाराज से अनुरोध किया। वह कार्य सन 1923 में संभव हो पाया। मद्रास में मठ की शुरुआत आइस हाउस में हुई, पर 17 नवंबर 1907 ईस्वी को शशि महाराज ठाकुर को मठ के निजी भवन में मयालपुर ले आए। भवन एक मंजिला, चौकोर, लाल रंग का और ऊंची दीवार के ऊपर तैयार हुआ था एवं उसकी छत बड़ी और विशिष्ट थी। भीतर में चौड़ा हॉल था तथा चारों कोनों पर चार घर थे। मठ स्थापना के उपलक्ष्य के निकटस्थ कपालेश्वर शिव मंदिर में विशेष पूजा अर्पित की गई। वर्षों के भीतर ही मकान के अत्यधिक क्षतिग्रस्त होने से 1914 ईस्वी में उसे तोड़ देना पड़ा तथा उसी स्थान पर 1917 ईस्वी में नया दो मंजिला भवन तैयार हुआ। बेंगलोर में दान में मिले जमीन पर मठ भवन का निर्माण कार्य समाप्त होने पर स्वामी ब्रह्मानंद के कर कमलों द्वारा गृह प्रवेश 20 जनवरी 1909 के दिन संपन्न हुआ। मद्रास से वे बीच बीच में बेंगलोर आते थे। माताजी श्री शारदा देवी, स्वामी ब्रह्मानंद या अन्य गुरु भाई जब भी दक्षिण भारत की तीर्थ यात्रा पर आते तो शशि महाराज उनकी सब व्यवस्था करते। मद्रास और मदुरई का दर्शन करने के पश्चात माताजी फरवरी 1910 में जब रामेश्वर गईं, तब शशि महाराज के आग्रह पर वहां उन्होंने 108 स्वर्ण बिल्व पत्रों से महादेव की अर्चना की थी। प्रतिदिन माताजी के चरणों में वह ताजे सुगंधित पुष्प अर्पित करते हुए प्रणाम करते थे। वे मां को बेंगलोर भी ले गए। इन महानुभावों के चरण स्पर्श से दक्षिण भारत का कार्य दक्षिण भारत का कार्य की नींव दृढ़ हो जाए, ऐसी उनकी इच्छा थी, जो अब पूरी हो गई थी। तब उन्होंने चैन की सांस लेते हुए कहा, यह मेरा अंतिम कार्य है। कुछ दिनों बाद से उनका स्वास्थ्य बहुत बिगड़ गया। 1910 ईस्वी के अंतिम भाग में वायु परिवर्तन के लिए वे बेंगलोर आश्रम गए, परंतु वहां भी कुछ लाभ नहीं हुआ। प्रकृति ठीक ना होने के बावजूद वे निरंतर काम करते रहे। उन्हें टीबी हो गया। 10 जून 1911 ईस्वी को वे कलकत्ते के उद्बोधन मठ में चिकित्सा के लिए आए, पर कुछ लाभ नहीं हुआ। अंतिम कुछ दिनों में उन्हें बहुत कुछ भोगना पड़ा। शरीर पर शुष्क चर्म रोग हो जाने के कारण उन्हें असहनीय पीड़ा होती। समाधि अवस्था में उन्होंने दिनांक 21 अगस्त 1911 को देह त्याग किया। उपदेश। राजनीति से इंद्रिय की स्वाधीनता और धर्म से इंद्रिय से स्वाधीनता होती है। मनुष्य को जो भगवान के निकट ले जाए वही नीति है। जो कुछ मनुष्य को भगवान से दूर हटा दे वह अनैतिक है। ब्रह्म की जिस शक्ति के द्वारा इस विश्व की सृष्टि हुई है उसी का नाम माया है। ईश्वर विश्वास दुर्लभ धन है। हम लोगों का रोग है वासना, दवा है विवेक। यह विवेक रूपी भगवान हम लोगों के साथ साथ घूमते हैं, उन्हें भूलने से ही सब व्यर्थ है। श्री रामकृष्ण केवल हम लोगों के नहीं, वे विश्व के कल्याण के लिए आए थे। वर्तमान युग में श्री रामकृष्ण ही सर्वधर्म समन्वयकारी युगावतार हैं। श्री रामकृष्ण संसार के विशुद्ध धर्मों को पुनः जागृत एवं उनका उद्धार करने के लिए अवतरित हुए। कालक्रम में धर्मों में जो शक्ति तथा प्रभाव का क्षय हुआ है, श्री रामकृष्ण की अभूतपूर्व साधना से वह पुनर्जीवित हो उठा है।
ईश्वर लाभ ही जीवन का उद्देश्य है। ठाकुर कहा करते थे, समुद्र में रत्न है, यत्न चाहिए। संसार में ईश्वर हैं, साधना चाहिए। जन्मगत धर्म साधना का ईश्वर की ओर अग्रसर होना ही मानव जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य है। यूरोपीय प्रथा का अंधानुकरण अनावश्यक एवं अनिष्टकर है। सामान्य साधक के लिए भक्ति मार्ग ही अवलंबनीय है। ज्ञान मार्ग अत्यंत कठिन एवं दुर्गम है। ईश्वर को प्रेम करना, सेवा करना ही कलयुग में सहज साध्य है। देखो बच्चा, इसे केवल ठाकुर का चित्र मत समझो। वे सचमुच यहां विराज रहे हैं। उनकी प्रत्यक्ष उपस्थिति का मन ही मन अनुभव करो एवं उनकी उसी भाव से सेवा करने की चेष्टा करो। रामकृष्ण गत प्राणाम हनुमद भाव भावितम नमामि स्वामिनम रामकृष्णानंदेति संज्ञितम। भगवान श्री रामकृष्ण गत चित्त एवं महावीर हनुमान के भाव से भावित स्वामी रामकृष्णानंद को प्रणाम करता हूं। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्णार्पणम् अस्तु।